पुर्धान मंत्री नरेंद मोधी ने कल घरेडू वैक्सिन निर्माताओं से की बात और कोविड काल में उनके प्रयासों की की सरहना उन्होंने वैक्सिन निर्माताओं से विश्विस तरिये माप दंडो को अपनाते हुए इससे संस्थागत रूप देने के जलुत बताई पुर्धान मंत्री के आगमन की तैयारियों की की समिक्षा उन्होंने जन सबाय स्थल का अंद्रिक्षन भी किया अधिकारियों को चाक चौबंद विवस्था के दिये नुर्दीश पुर्धेश के किशी मंत्री सूर्पताप शाही ने अभी हाली में भारी बारिश और बार के कारण पीली भीत में हवाई सर विक्षन कर बार से हुए नुक्सान का लिया जायजा उन्होंने कहा किसानों की फसल के नुक्सान का आकलन कर शतिपूर्थी की जाएगी और आगामी 13 से 20 से नौंबर तक बस्ती में होगा सांसद खेल महाकुम्ब का आयोजन भाजापा के राष्टे सचिव और बस्ती के सांसद हरिश्टिवेदी ने इस खेल के परते लोगों में जागुता फ्हलाने के उद्देश से साइक्ल रैडिके की रवाना नमस्कार मैं हूँ जेश्वास्त और अप्त समाचार विस्तार से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने शनिवार को घरिलू वैक्सिन निर्माताओं से बात चीत की प्रधान मंत्री ने वैक्सिन निर्माताओं के प्रयासों की तारीफ की और कहा कि पिछले डिल सालों के दौरान वैक्सिन निर्मान में श्रेष्ट वहवार अपनाया गया है उसे संस्तागत रूप देने की जरूरत है उन्होंने कहा है कि ये पूरी तरह से वैशिक मापदंडों के अनुरूप होना चाहिए साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि वैक्सिन निर्माताओं ने भारत की सफलता की कहानी में एक बड़ी भूमिकानी भाई है उन्होंने महामारी के दौरान उनकी कड़ी मेहनत और उनके द्वारा किये गया आतम दुश्वास की सरहना की साथी उन्होंने ये भी कहा कि टीका करन अभ्यान की सभलता के बाद पुरी दुनिया भारत की तरफ देख रही है और भविश्य की चुनोतियों को सामना करने के लिए तैयार रहने के लिए भी वैक्सिन निर्माताओं को लगतार मिलकर काम करना चाहिए साथी प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी से मुलाकात करने वाले वैक्सिन निर्माताओं ने उनके नितरत्व की सरावना की उनने कहा कि प्रधान मंतरी ने वैक्सीन के निर्माल से जड़े मुद्धों पर जो सुझाव दिये उनके कारण ही ये बड़ी उपलब्धी को हासिल किया जा सका है प्रधान मंतरी एक प्रधान में आए जा सका हुआ जा सकार्या जा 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 सका है प्रादानमंत्री जी ने हमें बहुत एंकरेज किया है सुरुषे कि आप करो भारत सरकार आपके साथ में हैं आपको जहां भी असुविदा होगी वहां सपोर्ट करेंगे और उसी वजह से हम यह वेक्सिन डवलब कर पाए है और हमारे लिए बड़ी गर्व की बात है और प्र पर पूरी बहरत बस की जनता के लिए बहुत गर्व की बात है We are really proud of the country. 100 kros reaching is not easy. Prime Minister was determined, determined to make it. All the negativity in the beginning, he converted into an opportunity. He converted into opportunity and he made it happen. And I think that's the greatest thing a leader can do for any country. पहले बार और हनुबर प्राइम मिनिस्टर राक्षिन लिया, यह एप्रूफ पर इंडियन इनवेशन, इंडियन स्टार्ट अप कल्चर तू हल्प, बाद में यह सक्से स्टोरी फर आत्मनेर्बाग प्रोग्रेम अफ दिस कंट्री, और इस रोल मॉडल फर एबरीबड़ी इ आज सुबा ग्यारा बचे आकाश्वानी से मन की बात कारक्रम में अपने विचार साजा करेंगे, यह इस मासिक रेडियो कारक्रम की बैयास भी कड़ी होगी, मन की बात कारक्रम आकाश्वानी और दूरदशन के समूचे नेटवर्क पर प्रसारित होगा, यह आकाश्वानी समाचार की वेब साइट और न्यूज ऑन ए आई आर मोबाइल एप पर भी उपलब्द रहेगा आकाश्वारी समाचार डीडी न्यूज प्रधान मंत्री कार्याले और सूच्राओं प्रसारम मंत्राले के यूट्यूब चैनलों पर भी ये सीधा प्रसारित होगा आकाश्वान के आदेतनात ने शनिवार को जन पदवानलसी में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के 25 अक्टूबर 2021 को प्रस्तावित कारक्रम के दृष्टगत की जारे तैयारियों और विवस्ताओं के समिक्षा की साथ ही उन्होंने जन प्रतिनेधियों के साथ सरकिट हाउस में बैठ कर कारक्रम की तैयारी के संब्द में विस्तार से जानकारी दी उन्होंने कहा कि प्रशासन पुलिस वजन प्रतिनेधियों के मद्ध बेहतर समनवे बनाते हुए कारकम को सुचार रूप से पुरी भविता के साथ संपन किया जाए कारकम से जुड़ी सभी तैयारियां सुनिश्चित की जाए एडी जी ने प्रधान मंत्री के कारकम के दौरान की जा रही सुरक्षा वरस्था के संबन में जानकारी दी इसे पूर्व मुख मंत्री ने प्रधान मंत्री नरिंद रुमोदी के प्रस्तावित जंसभा राजा तालाब के महंदी कंच का इस थलिए नरिक्ष्ण किया प्रदानमत्री जी के प्रेड़नासिय मानिमंत्री जी के सतत मार्पडेशन में बारनसी में अवस्तापनाई स्विधाय हर दिन बढ़ रही है और उसी कड़ी में इस बार माननी प्रदानमत्री जी के हातो एक नहीं बलकि दो दो बड़ी अंड़रकृट्केंग का लोकारपन होनी जा रहा है जिसमें एक सरकेट हाउस में है जिसमें डबल बेस्मेंट में अंड़रकृट्केंग बनाई गई है यहां पर circuit house के आज़ पास बहुत सारी हमारे सरकारी कारले हैं, कचरी हैं, अन ओफिसेज हैं और यहां पर जेनमानस का एवन अधिवक्तावगन का और अन लोगों का भी काफी बड़ा एक यहां पर लोगों का एकटा होना रहता है और इसमें काफी काड़ियां और टूमिलर्स यहां पर रहती हैं तो उनके लिए एक ववस्तेतिसान वाँ पर मिल जाएगा और जो सर्किट हाउस के रोड़ पर जो जाम लगा रहता है उसमें उसे छुटकारा पाने मिलने में हम लोगों को मदद मिलेगी प्रियागराज में यंग लॉयर्ट्स असोसीशन हाई कोड़ द्वारा मुक्षिदाइनी मागंगा की अविरल और निर्मल धारा इसकी संरक्ष्णा विशेबर संगूष्टी का आयोजन किया गया इसमें मुक्ष हैते थी के रोप में केरल के राजबार आरिफ महम्मद खान ने परतिभाग किया नियाए मूर्ती सुधीर अगरवाल सदस नैशनल ग्रीन टिब्रिनल की अध्यक्ष्टा में कारक्म का आयोजन किया गया इस अफसबार राजबाल आरिफ महम्मद खान ने अपने समोधन में मागंगा को अवरल और निर्मल बनाये रखने के लिए सभी लोगों से अपील की है और सभी से इस कार में सहीयो का आवान किया है उन्होंने कहा है कि विबिन तरीकों से मागंगा प्रशूद प्रदूशित हो रही है जिसमें सिर्फ विकास ही एक कारक नहीं है बलकि हमारे आपके द्वारा भी लगतार मागंगा को प्रदूशित किया जा रहा है संगोष्टी को समद्द करते में निया मुर्ती सुधीर अगरवाल ने कहा कि संदर्ब में इमानदार पहल की सक्त जरूरत है तो खाफतोर सो होना चाहिए कि जहां पर पिरकिर्टी को परिया वरण को हमारे कामों से नुखसान पहुंच रहा है तो वो आज भले थोड़ा हमें फाइदा मिले लेकिन लंबे समय में वो खुद हमारे लिए ही कश्टायक होगा हमारे मौसम बदल रहे हैं हमारे हम बे मौसम की बारिश हो रही है लेंड सिलाइड हो रहे हैं तोAG से लिए हमारे इक्स soils कोरा होता है इसका कारण ही यह कि परिकिर्स का का पिरकिरती से फाइदा उठाने का पूरा हक है। लेकिन शोछ बिदॉश होता है जहا फाइदा इस तरह उठाए? कि जिसमें उसकी चती हो जाए तो यह हमारे उसको कानून से बड़ा मुश्किल है उसको एजिंसियों के जरी बड़ा मुश्किल है उसके लिए तो आपको जन मानस में ही चेतना पैदा करने पड़े इस तरीके की गोश्टियां होंगी तो विचारों का तोड़ा आदान-प्र की गोश्टियां अगर होंगी थोड़ी थोड़ी जानकारी मिलेगी तो समय के साथ पिर उसका दो चार दस लोग ऐसे मिलेंगे तो उसके आगे काम करने यह सोचेंगे अगर एक के देना एक ला चलो एक भी चला तो पीछे लाइन बन सकती है तो आगवे कुछ उसका कानपुर नगर पहुची केंद्रिय वानिज और उद्योग राज मंतरी अनुप्रिया पटेल ने होटल लैंडबार्क में लेधर सेक्टर से संब्धे इंटरनेशनल टेस्टिंग लैब का उद्गाटन किया इस अपसपक केंद्रिय मंतरी ने लेधर सेक्टर से जुड़ए स्किल ट्रैनिंग के छातरों को स्किल काउंसल स्राटिफ केट वितरित किया पत्रकारों से बात करते ओए केंद्रिय मंतरी ने कहाए कि प्रधान मंतरी नरेंदर मोडी ने इस वर्ष हमारे निरयात के लक्ष को 400 बिलियन डॉलर निर्धारित किया है इस लक्ष को पूरा करने में लेधर उद्योग को 5.8 बिलियन डॉलर की जिम्मेदारी दी गई है केंद्रिय मंत्री ने कहा है कि सेंटरल लेधर रिसर्च इंस्टिटूट और कानपूर लेधर कलस्टर ने मिल कर अंतराष्टी इस तरकी टेस्टिंग लेबरोटरी की स्थापना की है इसमें लेदर उद्योग से जुड़े उत्पादों की टेस्टिंग में काफी सहुलियत मिलेगी और इस दृष्टी से आज यहां पर हमारे सेंट्रल लेदर रीसर्च इंसिट्यूट और हमारे कानपुर लेदर क्रस्टर ने मिलकर एक साथ एक अंतर राश्ट्री स्तर की टेस्टिंग लिबॉट्री की स्थापना की है और इसके जरिये जो हमारे उद्योग से जुड़े हु में उत्पाद हैं उनके टेस्टिंग में बहुत सहूलियत होगी क्योंकि यदि हमें अपने निर्यात को समवर्धन देना है बढ़ाना है नए मार्केट दूनने हैं तो हमारे अंतर राश्ट्रिये स्टैंडर्ड जो है मानक जो है उन पर हमें खरा उतरना होगा उस दृष् में जिले की विकास को लेकर केंद्री राजमंतरी ने अधिकारियों से परताल की वहीं उन्होंने सम्मन्दित विवागों की अधिकारियों को समय सब्सक्राय पूरा कराने के बडिश का है उन्हें कि लग şu और सुक्षम उद्योग विभाग 그 के जिवाओं को को समय पर पूरा ना करने वाले अधिकारियों को फटकार भी लगाई कि अधिकार और और वारे जो तब आए उन्हें काम मिले और विश्टर इसे कि विश्टर के जूटों बना कि किसानों को हम ज्यादा केंद्री राजमंत्री साध्वी इंदरंजन जोती ने फटेपुर विकास पहुन मिद्धिशा के बैठक में हिस्सा लिया उन्हें जन्पद में जिला विकास समन्वे और निग्रानी समितिकारियों की समिक्षा की इस मौके पर साध्वी इंदरंजन जोती ने कहा कि जन्पद फटेपुर विकास के क्रम में तेजी से आगे बढ़ रहा है हमें और मेहनत करने की आवशक्ता है जिससे हम और बेहतर प्रदर्शन कर सकें साधी उन्होंने जन्पद के नम निर्मित मेडिकल कॉलिज का नाम सतंतुरता संग्राम सेनानियों के नाम पर रखे जाने के लिए मुखमंतुरे का धन्वाद देते हुए कहा कि ये जन्पद के लिए गौरफ की बात है कि हमारे अमर शहीद ग्रांतिकारियों के बलिदान को पहचान देने का कार वर्तमान सरकार ने किया है दूसरे नंबर प्रदेश में आने पर और उत्तर प्रतमिस्थान प्राफ्त करने में पतेपुर के सारे नागरी का विनंदन के पात रहें कि दूसरी वधाई मैं मानिनीय मुखमंती जी का विनंदन करती हूं कि जिस मेडिकल कॉलेज को हमने परिश्रम करके मेनत करके लाये थे हमारे जनपत के दो ऐसे योधा थे जिनोंने पूरे के पूरे परिवार को बल्दान कर दिया था ठासी के फंदे पर लटकाया गया था मैं नहीं जानती हूं कि अभी तक उनकी तरफ किसी का ध्यान क्यों नहीं गया उनको आगे क्यों नहीं बढ़ाया गया मैंने मानी मुख्वंती जी से का कि मेरे जिले का मेडिकल कॉलेज ठाकुर दरियाव सिंग और जोधा सिंगटाया के नाम से होगा और मानी मुख्वंती जी ने साजता में उसकी शिक्रती भी दे दी पिली भीत में आई बाढ़ के बाद सर्कार किसानों और बाढ़ पीरितों के साथ है राजस्वती में सर्वे कर रही है कि कितना नुक्सान हुआ है ये सब देखा जा रहा है इसके साथ 68 गाउं का सर्विक्षन किया जा रहा है धान वागन्य की फसल ज्यादा बारिश और त्यूही है उसका भी सर्वे हो रहा है सर्वे के बाद धान वा गंडा किसानों को शतिपूर्ती दी जाएगी उन्हों नहीं बताया है कि गाउं में मेडिकल और पशुपानर विभाग की टीमें काम कर रही हैं बीमार इंसानों और पशुआ का इलाज कराया जा रहा है साथी ग्रामिर्ड शेत्रों में सर्काव कराया जा रहा है बाल ग्रस्त इलाकों में खाने के पैकट बाटे जा रहे हैं से पूरा किया जा रहा है सर्क्षन का काम सुरू करने के लिए हमने नर्देशित कर दिये हैं और यह प्रयास किया रहा है कि जो अती बृष्टी से भी धान की फसल को जो नुक्सान हुआ है उसका सर्क्षन करके और चट्पूर्टी कराया जाए हवाओं की वजह से और लाज की बेवस्ता और प्रशू की इलाज की निसुल्क बेवस्ता कराई गई है साथ-साथ में छड़काव और लोगों को पीने का अच्छा पानी और फुक्ट लंच पैक के बना करके उनके वीतर वित्रित बड़े पैमाने पर किये गए हैं अब वहाँ पर राशन किट औ का राशन सामगरी परियाप्त मात्रा में रख करके और उन्हें लगवग 15 से ज्यादा आइटम के साथ जो आवश्यक रोजमर्णा की जरुवत की चीज़े हैं वह उनको आपकूर्ती की जा रही है साम तक 1000 पैटेट और पान दे जाएंगे बस्ती में सांसद खेल महाकुम्ब 13 से 20 नौंबर तक अमर शहीद सत्यवान सिंग स्टेडियम में संपन होगा इसी को लेकर साइकिल यात्रा के माध्यम से भाजापा के राश्टे सचे वसांसद हरीश दिवेदी ने लोगों को खेल के परती जागरू करने के साथ बस्ती जिले से की जा रही है सांसद हरीश दिवेदी ने कहा कि खेल हमारे जीवन का महत्पूर्ण हिस्सा है ये नकिविल हमारे शरीड को फिट रखता है बलकि वर्तमान में खेल को अच्छे करियर के रूप में भी देखा जाता है इससे जिले के युवाओं के साथ ही साथ ग्रामीड फिश्ट रूम के जो खेल हैं उनको पुनरजीवित किया जाए उनको आगे बढ़ाया जाए इस द्रिष्टी से ये सांसद खेल महाकुम कायोजन बस्ती के सहित सत्यवान सिंग इस्टेडियम में 13 नौंबर से 20 नौंबर के बीच में हो रहा है उस का किल जुलूस हम लोग मिकाल रहे हैं और सबसे निवेदन करने के लिए इस सांसद खेल महाकुम में आप अधिक से अधिक संख्या में भाग ले करके इसको एतिहासिक बनाने में अपना सहयोग करें मेरिटर में चात्राओं की खुशी वस्वास्त को द्रिश्टकत करते हुए प्रधाना चारे सिस्टर गेल ने विद्याले में मेराथन दोड़का आईवोजन किया मेराथन का उद्देश चात्राओं का सर्वांगीर विकास है उनमें परसपर सहयोग सोहार्द सदभावना आशा प्रेम जैसे मानवे गुणों को विक्सित करना है इस मेराथन में कक्षा 8 से कक्षा 12 तक की चात्राओं ने भाग लिया है कमिशनर सुरेंदर सिंग ने मुक्यातिती के रूप में मेराथन का शुबारंब किया सभी चात्राओं के अभिभावकों ने मार्क के दोनों और खड़े होकर उनका उत्साह वर्दन किया कमिशनर सुरेंदर सिंग ने कहा कि चात्राओं में उत्साह दिखाई दे रहा है कोविड-19 वा अन बीमारियों से छुटकारा पाने के फिटनस बहुत जरूरी है सिक्स थर्टी पर ये कॉल हुई है उसके बावजूरी बच्चे साड़े-पांच बज़े से आना शुरू हो गया लगब पांस्तो से ज्यादा बच्चों का पार्टिसिपेशन और बहुत सारे उनके पेरेंट्स का उनके फैमिली मेंबर्स का उनके फ्रेंस का हों उसके लिए सब लोग बड़ी बेसबरी से इंतजार कर रहे थे और अब जब कोरोना कर्फ्यू खुला है स्कूल खुले हैं कॉलिस खुले हैं तो एक नया उत्साइज वातावरन में है और सब लोग अब वापस से जो पुरानी नॉमल लाइफ थी जिसको कई बार पहले अब नॉमल लगता था कि रूटीन में थी लेकिन आप लगता है कि नॉमल सी की तरफ सब लोग लौट रहे हैं और सब लोग बहुत उसाहित हैं ऐसे इवेंट सभी स्कूलों की तरफ से आयोजित हो रहे चाहिए जिससे के वापस से सभी लोग अपनी फिटनेस के परती सब्सक्राइब करें अपनेस रन डेफिनेटली पर चैरिटी रन और चैरिटी काई के लिए किसके लिए जैसे अभी दो साल से जेल में कोई गया ने तो उनके तोड़ा कंबल बाढने के लिए जो भी पैसा मिलेगा जो आमिना स्लम स्कूल में बुक्स वगरा लेके उनको द सौट आउट करा किसको किसको यह मदद हम बच्चे करेंगे वो जो भी उनको पैसा मिलेगा उसे और बच्चे अभी से यह इनकाल कट करें तो आगे होके इंडिया को बहुत फाइदा होगा क्योंकि हम बोल रहे हैं चिल्डन हैव विजिन फोर टुमारो तो यह अभी टुम विश्वकप की शुरुवात हो चुकी है भारत पहले मुकाबले में आज अपने चिर प्रत्युदंद्वी पाकिस्तान के साथ मकाबला करेगा आकले के लिहाज से देखें तो भारत का पारला जादा भारी है कोरोना वाइरिस के कारण एक साल की देडी से शुरू हो रहे ICC T20 विश्वकप का इंतजार अब खत्म हो चुका है बारा देशों के बीच T20 की बास्टाहत की जंग UAE में जारी है 2007 की विश्विजेता भारते टीम अपने सफर का आगाज रविवार को चिर्प्रतिद्वन्दी पाकिस्तान के साथ मैच खेल कर करेगी दोनों टीमों के बीच ये मुकाबला दुबए इंटरनाशनल क्रिक्ट स्टेडियम में खेला जाएगा दोनों टीम के आंकडों की बात करे तो भारत का पलडा भारी नजर आ रहा है T20 विश्व कप में पाकिस्तान कभी भी भारत को हरा नहीं पाया है T20 विश्व कप में अब तक पांच बार ये दोनों टीमें आपस में टकरा चुकी है हर बार पाकिस्तान को हार का स्वाथ चखना पड़ा है जबकि बात अगर ओवरॉल मैच की करे तो यहां भी भारत पड़ोसी मुल्क से आगे है खेले गए कुल मैच में पाकिस्तान ने मातर एक मैच में जीत हांसिल करी है जबकि साथ बार भारत ने फत्य हांसिल की है वरात है और वो एक या दो वर गेंद वाजी भी करेंगे वही पाकिस्तान के साथ मैच पर कोली ने का कि पाकिस्तान एक मजबूत टीम है जिसको हराने के लिए हमें अपनी सौ फीजदी क्रिकट खेलनी पड़ेगी पाखिस्तन टीम मेरे हिसाब से काफी स्टांग टीम है दी और हमेशा स्टांग टीम रगी है और उनके अगें स्टापको हमेशा अपनी अपनी बेस्ट कर्केट खिलनी पढ़ी क्योंकि उनके पास बहुत टैलेंट है और ऐसे प्लेयर्स हैं जो गेम को चेंज कर सकते हैं कभी भी और ऐसी टीम होगे गेंस्ट आपको अपना बेस्ट प्लान लेके आना पड़ता है सामने और मेक शोर करना है कि एग्जेकूशन हमारी अच्छी हो और हम कंसिस्टेंटली जितना खेलेंगे उतना हम प्रेशर बना पाएंगे ओपोजेशन पे तो हमें डेफिनेटली अपनी एगेम दिट्यान है दुनिया में चाहे कोविट संकट के बाद पहली बाद T20 क्रिकट की पाशाहत की ये प्रतियुकता हो रही है जाहिर है कोरोना की वज़े से क्रिकट में कई तरह के बदला हुए हैं जिससे ना किवल खेल बलकि खिलाडियों की मांसिक सेहत पर भी असर पड़ा है ऐसे में वदोर कप्तान विराट कोली के लिए दोहरी चुनाओती है कि वो खिलाडियों के प्रदेशन के साथ साथ बहतर तालमेल के ज़रिये उनकी मांसिक सिथी पर भी ध्यान रखें केंद्र और प्रदेश सरकार दोरा स्थानिये उतपाद को बढ़ःवा देने के प्रियास कुकती मिलते हुई दिखाए दे रही है लोगच्चेंज से बने हुए सामान की जगें इस्थानिये इस तर पर उतपादित सामानों को तिहारों में वपियोग मिला रहे हैं हापड में कुमारों के इसका लाब मिलता हूँ दिखाई दे रहा है मिच्ची के दिये और अन्य सामान के बाजार में खरीदे जा रहे हैं इनको उसका उचित मूल भी मिल रहा है इस्तानिय कला के साथ साथ इस्तानिय इस्तार पर बनाय जा रहा है सामानों के खरीद से इन्हें अच्छी आए हो रही है कुमारों को बिजली के चाक उपलब्द करवाए गए हैं जिससे यह अधिक सामान बना पा रहे हैं बना रहे हैं काफी शंक्य में डिवान डार यह और गाजयवाद मेरट सब्सक्राइब करते हैं वंदाजी यह इदे पपलिक काम ये देवलियन का ज्याद मांग हो रही है मिशन शक्ती अभ्यान बालिकाओं को स्रशक्त बनाने का एक महत्पूर कदम है जो सपल होता दिखाई दे रहा है बरेली में GIC की छात्राओं को सांकेतिक अधिकारी बनाकर इन्हें गौर्वान विद्किया गया है एक दिन के लिए सिटी मलिस्ट्रेट बनाए गई पूजा का कहना है कि जो अधिकारी इन पदों पर कार कर रहे हैं उन्हें जनता कि अपक्षाओं पर खरा उतनना पड़ता है ये कार काफी कठिन है जिस जिम्मेदारी का अंधिर्वहन रोज करते हैं उन्हें कहा कि हम पढ़कर सेना में अधिकारी बनना चाहते हैं जिससे देश की सेवा कर सकें अनमता खान ने S.P. देहाद की जिम्मेदारी एक दिन के लिए दी गई थी उन्हें कैसे महिलाओं की और जन सामान की सुरक्षा कीजा इसको महसूस किया आने वले समय में ये चात्राय प्रशास्निक पदों पर कार करना चाहती हैं जिससे वो राश्ट के साथ समाज की भी सेवा कर सकें प्रविजन अधिकारी बरेली के द्वारा मिसंच सक्ति जो भारस सरकार उत्तापरतिष सरकार की एक उठाण, नारी उठाण की योजना है उसके तहद महिलास ससक्ती करन के रूम में इस तरह का महिलाओं को साव बरधन किया जा रहा है और उनको इस प्रेरेद किया जा रहा है कि वो आगे बड़े पदों पर बैठें, बिराजें और उनकी सोच भी प्रिस्द रूप से राष्ट के विकास के लिए लागू हो मैं लाओ को ससक्त करने के लिए उनको अभी एक अभ्यान में सन सक्ती के तहट चलाया गया एक दिन के लिए पद्क के रूम में उनको कार करने के लिए प्रेरिद किया जाता है जिससे कि वो राष्ट निर्माल के रूम में और अपनी सर्व सक्ती के साथ उसका विकास और सुरच्छा प्रदान के लिए अमेजिंग है बहुत मतलब बहुत बढ़ी अपोर्चनिटी है मेरे लिए कि यहां पर आके बैठना हो फे कुछ बोलना हाई यह मतलब डिफ्रेंट्स वाकता एक दब मेरे लिए लेकिन आई फिल एट इस गुट फॉर मी और में को आगे करना से लिए जिन्मेदारी का पद है क्योंकि एक लोग की पर मतलब परशानी तो बहुत लोग की है तो उसको हैंडल करना भी मतलब आना भी चाहिए अगर इस पद पर मतलब बरतमान में मेरा सफना है कि मैं आई एस ओफिसर गनूं तो मेरी यही इच्छा है कि मैं इस पद को अगर कभी मुझे मिलता भी यह पर तो मैं जो लोग आएंगे सबसे पहले तो जो स्टाफ जो लोग आएंगे मेरे पास उनका में निवाराण करने मैं चुट्टी नहीं लेना चाहते हूं भस मेरे मेरे यही एकि मैं देश सेवा करूं बस लोगों कि सेवा करना चाहती हूं मैं जुट्या मेरी लाइफ में नाँ बस मेरे यही इससा है और वेस्थता के इस दौर में अगर आप अपने टीवी सेट के पास नहीं है तब भी आप दूर दशन न्यूज उत्तर प्रदेश के समाचार बुलेटिन और समसामाइक विश्यों के कारग्रमों को हमारे यूटूब चैनल टीडी न्यूज यूपी पर देख सकते हैं इसके लिए आपको लॉग इन करना होगा www.youtube.com slash ddnews.yup अब आप दूर दशन न्यूज उत्तर प्रदेश के समाचार बुलेटिन और समसामाइक विश्यों के कारग्रमों को हमारे यूटूब चैनल डीडी न्यूज यूपी पर देख सकते हैं इसके लिए आपको लॉग इन करना होगा www.youtube.com slash ddnews.yup बुक्मंतरी हो गया अधितनाथ ने कलवाना नसे का किया दौरा प्रदान मंतरे के आगमन के तैयारियों की किसमिक्षा उन्होंने जन्सभाह स्थल का अंद्रिक्षन भी किया अधिकारियों को चाक चौबंद विवस्था के देग नर्देश प्रदेश की किशमिंतरी सुरु पताप शाही ने अभी हाल में भारी बारिश और बार्ष के कारण अपिली भीत में हवाई सर्विक्षन कर बार से हुए नुकसान का लिया जाहिजा उन्होंने का किसानों की फसल के नुकसान का आकलन कर शती पूर्टी की जाएगी और आगामी 13 से 20 से नौंबर तक बस्ती में होगा सांसद खेल महाकुम्ब का आयोजन बाजापा के राष्टे सचिप वबस्ती के सांसद हरीश दिवेदी ने इस खेल के परते इन लोगों में जागुता पहलाने के उद्देश से साइकल रैली को किया रवाना तो बलुटिन में फिला हल इतना ही दीजे इजासत नमस्कार